हेलो दोस्तों, RisGo Trading के एक और वीडियो में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज का जो मेरा trade रहा ना, वो पहले तो साढ़े तेरह सौ रुपये का profit मेरे को दिखा था, लेकिन थोड़ा सा लालच किया दोस्तों, जिसकी वजह से मेरे को आज लॉस देखने को मिला। तो चलिए आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कहाँ मैंने एंट्री ली थी, उसके पीछे क्या लॉजिक था दोस्तों, और कहाँ पे मेरे को एग्जिट कर देना चाहिए था, जो मैं Greed किया नहीं एग्जिट किया तो आज मेरे को लॉस देखने को मिला। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Shoonya के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जाते हैं और सबसे पहले हम लोग अपना ऑर्डर बुक देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अ, मैंने चौवालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल बाई किया था। पहला लॉट मैंने लिया था पंद्रह रुपये पैंतीस पैसे में, फिर धीरे धीरे एक एक करके लॉट मैंने ऐड करते गया, दस रुपये पचहत्तर पैसे में फिर ऐड करा, फिर आठ पैंतीस, नौ पाँच, नौ, अ, रुपये में टोटल मैंने आज पाँच लॉट बाई किए थे दोस्तों। दोस्तों ये पाँच लॉट लेने का पीछे ना एक तरह से कह सकते हैं Greed ही था कि क्यों ना ये इतना लॉट से लेके देखता हूँ, प्रीमियम बहुत कम है, क्या पता जैकपॉट लग जाए। तो एक तरह से मैंने अपनी डिसिप्लिन को तोड़ा दोस्तों, ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो अगर पोजीशन देखते हैं तो देख सकते हैं मेरा आज टोटल चार सौ पाँच रुपये का लॉस हुआ। तो आइए चार्ट पे देखते हैं कि आज मैंने, अ, कहाँ पे trade लिया और उस trade लेने के पीछे क्या लॉजिक थी दोस्तों। तो देख सकते हैं आज मार्केट, अ, गैप अप ओपन होता है, मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाता है, फिर धीरे धीरे करके नीचे आ जाता है। नीचे आने के बाद देख सकते हैं दोस्तों, एक मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, वहाँ पे आके मार्केट सपोर्ट लेता है। अगर हम ये ट्रेंड लाइन बात करें ना कि ये क्या ट्रेंड लाइन है, तो अगर हम इस टाइम फ्रेम को अगर हम डेली चार्ट में कन्वर्ट करें ना दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक मैंने यहाँ पे रेजिस्टेंस लाइन को ड्रॉ किया है। यहाँ पे देख सकते हैं बार बार इस जोन के पास आ रहा है, मार्केट रेजिस्टेंस कर रहा है, फिर नीचे जा रहा है, फिर मार्केट उस जोन के पास आ रहा है, मार्केट रेजिस्टेंस लेके नीचे जा रहा है। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार मार्केट इस जोन को टेस्ट किया था। तो बार बार ये मार्केट को अगर सपोज कोई चीज़ रेजिस्टेंस ले रहा है, जैसे आप हम लोग को पता ही है दोस्तों, कोई चीज़ रेजिस्टेंस लेता है तो अगर वो टूटता है तो वो सपोर्ट का काम करने लगता है। तो ठीक, अ, जब रेजिस्टेंस मेरा टूटा, जब, अ, टूटा तो मुझे पता था अगर इ-, इतनी बार ये रेजिस्टेंस को टेस्ट किया है तो ज़रूर ये सपोर्ट का काम करेगा ही। और मार्केट क्या करता है, वो ट्रेंड लाइन के पास आता है और यहाँ पे मार्केट सपोर्ट लेता है। मार्केट सपोर्ट लेके धीरे धीरे ऊपर जाता है दोस्तों। और यहाँ पे आके देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बनाता है। तो जैसे ही ये इनसाइड कैंडल बनाता है ना, मैं झटाझट, अ, चौवालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल और पुट दोनों टाइप करके रेडी हो जाता हूँ। और जैसे ही ये कैंडल ब्रेक करने वाला होता है इस हाई को, मैं यहाँ पे एंट्री ले लेता हूँ दोस्तों। अब क्या होता है, धीरे धीरे मार्केट ऊपर जाता है, सब ठीक है। मेरे को जब यहाँ तक आया ना मार्केट, इस जोन के पास आया ना दोस्तों, तो मुझे, मुझे ना यहाँ पे निकल जाना चाहिए था। मुझे उस वक्त मेरे को टोटल साढ़े तेरह सौ रुपये का profit दिख रहे थे। अब रीज़न क्या है, साढ़े दस रुपये में मैंने, अ, एवरेज प्रीमियम खरीदा था दोस्तों, साढ़े दस रुपये मेरे को पड़े थे पचहत्तर क्वान्टिटी का, और ये साढ़े अट्ठाईस रुपये के आसपास गया था, मतलब, अ, अट्ठारह रुपये पचास पैसे का profit मेरे को दिख रहा था दोस्तों। लेकिन मैंने Greed किया, मैंने सोचा ना कि इस जोन इतना बार जब, अ, रेजिस्टेंस ले चुका है तो इस बार मुझे लगता है कि ये जोन को निकालेगा, चूँकि ऐसा नहीं हुआ दोस्तों। फिर ये दोबारा उस जोन के पास आके मार्केट रेजिस्टेंस लेता है। देख सकते हैं इतनी बार इस जोन को टेस्ट किया था, यहाँ पे आता है रेजिस्टेंस लेता है, फिर मार्केट नीचे जाता है, फिर आता है रेजिस्टेंस लेके, मतलब कितनी पाँच से छः दफ़ा यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया दोस्तों। मैंने सोचा कि इस, इस बार इस जोन को निकालेगा और मुझे एक बड़ा profit देखने को मिलेगा। तो वो होता है ना दोस्तों कि साढ़े तेरह सौ रुपये का profit मुझे छोटा लगने लगा था और इस जोन को होप में रह गया था कि इस जोन को निकालेगा। और क्या हुआ, उस जोन के पास मार्केट आया और दोबारा रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे गया। और जब मार्केट नीचे आता ना दोस्तों तो आपका प्रीमियम ना बहुत तेज़ी से घटता है, और वही मेरे साथ हुआ और मेरे को आज लॉस देखने को मिला। तो I am sure दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है दोस्तों देख सकते हैं मैं आपको कितनी ग्राउंड रियल ग्राउंड लेवल से आपको दिखा रहा हूँ कि मैं मतलब ऐसा नहीं है कि दोस्तों बहुत सारे यूट्यूबर होते हैं कि आपका जो लॉस सेशन होता है ना वो अपना वीडियो बना के नहीं डालते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता हूँ दोस्तों। भले ही मेरा प्रॉफिट रहे या लॉस रहे मैं ज़रूर वीडियो बनाता हूँ। हाँ कभी कभी बिजी रहता हूँ तो वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ ना, आप देखिएगा मैं स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ दोस्तों, तो ताकि मैं ना ये पूरा ट्रांसपेरेंसी रख सकूँ, पूरा एकदम रियलिटी रख सकूँ कि हाँ जो हो रहा है मैं वही आपको शो करना चाहता हूँ, मैं कोई शो ऑफ नहीं करना चाहता हूँ दोस्तों, एकदम आपको ग्राउंड रियलिटी दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। तो I am sure दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।